Hello dear students, welcome back to clear concept classes again. दोस्तों आज के क्लास में हम लोग ये जानेंगे कि किस तरीके से अपने टाइम को हम सबसे बेस्ट तरीके से मैनेज कर सकते हैं, है ना। हमारे पास टाइम है पर हम टाइम को मैनेज नहीं करते और हमें लगता है कि यार हमारे पास टाइम ही नहीं है पढ़ने के लिए। मैथ भी नहीं तैयार है, physics भी नहीं तैयार है, chemistry भी नहीं तैयार है, बायोलॉजी भी नहीं है, या ना एसएसटी तैयार, कोई सब्जेक्ट ही नहीं तैयार है सही से। तो इसके लिए मैं time table आपको एक बताता हूं, लेकिन आपको फॉलो करना होगा। यदि आप चाह दिए हो कि नहीं अब बोर्ड में अच्छा परसेंटेज लाना है, क्योंकि ऑलरेडी हम जानते हैं कि पूरे साल का टाइम निकल चुका है, सिर्फ 10 ही परसेंट का टाइम बचा हुआ है, इसलिए अब 10% में बहुत ज्यादा मेहनत करना है। तो जो बच्चों को लग रहा है कि हमारी तैयारी अच्छी नहीं हुई है वो इस टाइम को फॉलो कर सकते हैं, लेकिन ये टाइम कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा आपको मेहनत करना पड़ेगा इस टाइम को फॉलो करने के लिए। इसलिए आप ठान लियो कि नहीं ये मेरी लाइफ है, मुझे डिसाइड करना है क्या करना है, तो फिर रेडी हो जाओ। और मैं देखो time table बनाता हूं, थोड़ी बहुत time table में आप चेंजेस ला सकते हो, लेकिन प्रयास करो कि ये time table रहे। अगर आप ऐसा नहीं कर पाओगे तो फिर आप बोर्ड में अच्छा मार्क्स नहीं ला पाओगे। आपने ठान लिया है कि नहीं मुझे बोर्ड में अच्छा मार्क्स लाना है, चाहे मुझे जैसे ही पढ़ाई करना हो, तो फिर ये time table आपके लिए है, वरना आपके लिए time table नहीं है। क्योंकि मैं कह दिया हूं कि लाइफ सेकेंड चांस कभी नहीं देती है। ये लास्ट चांस मिला है बोर्ड एग्जाम में अपने आप को प्रूव करने का, हमेशा अपने पूरे लाइफ टाइम के लिए प्रूव करने का कि हम पढ़ सकते हैं और अच्छा कर सकते हैं। तो आप करिए इस time table को फॉलो करिए, नहीं तो आप कभी अच्छा नहीं कर जाओगे लाइफ में। और जो बच्चा 10 पढ़ता है ना अच्छे से, वही आगे की पढ़ाई कर पाएगा, क्योंकि जिसका बेसिक स्ट्रांग नहीं है ना, वो लाइफ में कभी भी कितना प्रयास कर ले आगे अच्छा नहीं कर पाएगा। क्योंकि हमें बाकी क्लास को सुधारने के लिए टाइम नहीं मिलेगा। हम सोचे कि 11 में और 10 का टाइम सही का 10 का जो क्लास है उसका सारी चीजें पढ़ाई करके 11 को अच्छा कर ले, इम्पॉसिबल है, नहीं कर पाओगे। इसलिए आप मेरी बात मानो, आप ठान लो आज यदि पढ़ना है, लाइफ में अच्छा कुछ करना है, तो आज से ठान लो हम ये टाइम को फॉलो करेंगे, चाहे जो हो जाए। सिर्फ आज नहीं, डेली 2 मंथ जो मैं लिख के रखा हूं यहां पे, 2 मंथ कहीं नहीं जाने वाला है। आपको ये ठान लेना और आपको वही काम करना है, क्योंकि आपको पता है कि आपकी पढ़ाई सबसे ज्यादा जरूरी है इस टाइम पर, इसलिए आप पढ़ाई करो, ठीक है ना। तो आओ बताता हूं, देखो क्या करना है, ठीक है। जो बच्चे स्कूल जाते हैं उनके लिए टाइम बताता हूं, एक जो नॉन स्कूलिंग यानी जो स्कूल नहीं जा रहे हैं उनके लिए। तो जो बच्चे स्कूल जा रहे हैं उनके लिए देखो, सबसे पहले कि आप सुबह 4:30 बजे उठ जाया करो। अगर नहीं कर पाओगे, कुछ नहीं कर पाओगे लाइफ में, ये बात फिक्स है। इसलिए आप मेहनत करो कि हम कर लेंगे भैया और हमारे बस का है। और आज आपको और अपनी बोर्ड एग्जाम दोनों को चैलेंज कर रहे हैं कि हम लोग अच्छा करेंगे, क्योंकि हमें पता है इस बार नहीं तो कभी नहीं। इसलिए सुबह 4:30 बजे उठा करो, 5 बजे तक। देखो उठने का तरीका भी क्या होना चाहिए, उठे फटाफट उठ करके एक गिलास पानी पियो, गुनगुना थोड़ा सा, थोड़ा सा टहल लोगे फ्रेश हो जाओगे आराम से, टहल लोगे जब फ्रेश हो लो फटाफट, और फ्रेश होने के बाद 5 बजे रेडी हो जाया करो। रेडी होने का तरीका क्या है कि आप जब फ्रेश हो लिए मान लो, फ्रेश होने के बाद से बाथरूम में कर लिए, फ्रेश हो लिए मान लो, अब इसके बाद से पानी मुंह में लिए थोड़ा सा और उसको गुलगुला करते रहो और थोड़ा सा उसको छींटा मारो, कम से कम 7-8 बार छींटा ऐसे मारो।
अब पानी को बाहर उगलना नहीं है आपको, है ना, गुलगुला करते रहना है और पानी का छींटा मारो कम से कम 7-8 बार। आपको देखोगे आपको थोड़ा सा बहुत एक्टिव फील होगा, बॉडी के लगेंगे हर एक पार्ट एकदम एक्टिवेट हो चुके हैं और आप पढ़ने के लिए रेडी हो, है ना। अब रेडी क्या करना है, ऐसा नहीं डायरेक्ट जाना है, बैठना है, पढ़ना स्टार्ट करना है, ये बेस्ट तरीका नहीं होता है। आपको क्या करना है कि आप एक गिलास फिर से पानी पियो और फिर बैठो पढ़ने के लिए, ठीक है। आप 5:10 पे बैठ जाया करो पढ़ने के लिए, 5:10 पे, 5:10 से लेकर के, AM की बात कर रहा हूं मैं, 5:10 से लेकर के 6 बजे तक आप पढ़ो, 6 बजे तक पढ़ो, ठीक है, 6 बजे तक मैथ पढ़ो, मैथ पढ़ लिए, फिर 6 बजे के बाद उठो, फिर 10 मिनट, जैसे 6 बजे आप 5:10 से लेकर के 6 बजे तक 50 मिनट लगातार मैथ पढ़ो और एक नया चैप्टर स्टार्ट करो। जैसे मान लो पहला चैप्टर से एकदम स्टार्ट करना चाहते हैं, ठीक है, पहला चैप्टर पकड़ो, आज पहले चैप्टर को पढ़ो और 5 से 7 के बीच में इसको खत्म कर जाना है। अब 5 से 7 कैसे पढ़ना है सुनो, मैंने बताया 5:10 पे बैठो, 5:10 से लेकर के 6 बजे तक लगातार पढ़ो, जगह से हिलना नहीं है, चूचा कुछ भी नहीं करना, बता दे रहे हैं। उसके बाद से क्या कर रहे हैं बच्चों, फिर आप 5:10 से 6 बजे तक बैठे तो अपना पढ़े अच्छे से। आप कम से कम आपको 1 घंटे के अंदर 15 से 16 क्वेश्चन आपको लगाना है, आपको स्पीड बढ़ाना है। यदि आप ऐसा नहीं कर पाओगे तो मैं बता दे रहा हूं बोर्ड एग्जाम में आप पूरे क्वेश्चन नहीं कर पाओगे, छूट जाएगा, क्योंकि उसमें टाइम नहीं मिलता है। इसलिए ये आपकी प्रैक्टिस दो तरीके की हो रही है, एक तो रिवीजन भी हो रहा है, दूसरा प्रैक्टिस ये हो रहा है कि आप एक और स्पीड अपनी बढ़ा रहे हो जिसमें बोर्ड एग्जाम में अच्छा कर जाओगे, ठीक है ना। तो 5 से 5:10 से 6 बजे तक, फिर 6:10 पे 6 बजे उठो, फिर थोड़ा सा जाओ, आप टॉयलेट करना है टॉयलेट कर लो, फिर आप पानी लेकर के वैसे छींटा मार लो, फिर फ्रेश हो जाओगे, फिर 6:10 पे बैठ जाओ पढ़ने के लिए। थोड़ा सा बाहर टहलो, अगर लग रहा है नहीं अभी टाइम है 10 मिनट बाहर टहलो, घूम लिया, अपनी जगह से हट जाया करो, उस रूम को, उस जगह को छोड़ के हट जाया करो, बाहर थोड़ा टहल लिया करो, और उसके बाद फिर अपनी जगह पे आओ और 6:10 पे बैठ जाओ पढ़ने के लिए। 6:10 से 7 अपना मैथ पढ़ लो, maths पढ़ो, और कोई ऑप्शन नहीं आपके पास, मैथमेटिक्स सबसे ज्यादा जरूरी है। उसके बाद से क्या करना है, मैथ पढ़ लिया, सारी चीज जो हमें पढ़ना था, हमें इतने देर में क्या करना है, कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन एनी how करने का प्रयास करना है। यदि सब्जेक्ट जैसे आसान आसान चैप्टर है, जैसे हमने इससे पहले वाली वीडियो में आपको बता रखा है कि कैसे टाइम को स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए 2 मंथ का, आप उसको देखो, उसमें मैथ को पढ़ने का सही तरीका मैंने बताया है कि मैथ में कहां से स्टार्ट करें, कौन सा चैप्टर पहले पढ़े, कौन सा चैप्टर बाद में पढ़े, इसका तरीका मैंने बता दिया है, इसलिए उस वीडियो को आप फॉलो करो, उसमें सारी चीज मैंने बता दिया है। 7 AM तक आपने पढ़ लिया, 7 AM कुछ बच्चों का स्कूल अगर 8 बजे से है तो ठीक है, 7 से 7:50 तक अपनी रेडी हो लो और नहा धोवा करके खा पी करके अपने स्कूल के लिए निकल लो। मैक्सिमम बच्चों का हमें पता है कि 8 8:30 बजे के बाद ही होगा, तो आप 7 बजे के बाद अपना रेडी हो लो, 7 से 8 नहा धोवा करके रेडी हो लो अपने स्कूल के लिए, ठीक है। मान लो रेडी हो गए, ऐसा लग रहा है कि मुझे मेरा टाइम 8:30 बजे से स्कूल के लिए निकल जाओ, ठीक है। जिन बच्चों का 8:30 बजे होगा वो 2-2:30 बजे तक छूट जाएंगे, जिन बच्चों का 9 बजे होगा 3 बजे तक स्कूल छूटते होंगे, ये बात फिक्स है। जिनका 8 बजे होगा वो कितने बजे छूटते होंगे, 2-2:30 बजे तक छूट जाते होंगे, है ना। और जिन बच्चों का 9 बजे होगा वो 3 बजे तक छूटते होंगे, ये बात फिक्स है।
3 बजे तक छूटते होंगे। तो मान लो जिन बच्चों का 8 बजे से है, 8:30 से है या 8:30 बजे से है, वो चले जाए अपना स्कूल करें, स्कूलिंग कर करके 2 बजे 3 बजे आ जाए करें। मान लीजिए 2:30 बजे आप छूटेंगे, 3 3:30 3 बजे तक आपको घर आना है, 3:30 बजे से आपका टाइम स्टार्ट कर लेना है। लेकिन मैं ये वाली क्लास लेके चलता हूं, मान लो आपका 3 बजे छुट्टी होता है तो 3 बजे आप छूटे, 3 बजे आओ, आपको फटाफट अपने घर के लिए ही जाना है और कहीं नहीं जाना है, रास्ते में कोई काम नहीं करना सिवाय घर के जाने के, ठीक है। फटाफट घर पहुंचो आप 3, 10, 15, 20 होते होते, जो बच्चे दूर जाते हैं उनके लिए 1 घंटा टाइम मान लेता हूं 4 बजे तक, ठीक है। तो उतने देर में बाकी बच्चों को क्या करना है कि आप उतना देर में अपने टाइम को कैसे मैनेज करोगे, 3 बजे 3:30 बजे तक अपने घर पहुंच लेना है। 3:30 बजे के बाद आपका अपना ड्रेस चेंज करो, खा पी करके थोड़ा सा आराम करो, 4 बजे बैठ जाओ पढ़ने के लिए। अगर नहीं बैठ पाओगे टाइम मैनेज नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये 7 से 8 रेडी हो रही है, 8 से तुम्हारा 3 बजे तक स्कूल में टाइम बीत गया, ये स्कूल का टाइम है। जिनका स्कूल, जो स्कूल नहीं जा रहे हैं उनको बताऊंगा इस समय पे क्या करना है। स्कूल घूम लिए, अब स्कूल के बाद से आए 3, 3:30 बजे, 4 बजे से अपना स्टार्ट कर दो। 4 से 5 आपको क्या पढ़ लेना है, 4 से 5 आपको क्या पढ़ लेना है, 4 से 5 आपको physics पढ़ लेना है। physics पढ़ लो या साइंस का कोई भी एक पार्ट पढ़ना चाहते हो जो आपको सबसे हार्ड लगता है उसको पकड़ो, है ना। साइंस का पेपर फर्स्ट पढ़ लो। उसके बाद से 5 से 6 आपको क्या करना है, 5 से 6 क्या करना है, 5 से 6 दूसरा पेपर साइंस का ही, और कोई ऑप्शन नहीं हमारे पास। मेहनत तगड़ी नहीं तो पॉसिबल नहीं है, बोर्ड एग्जाम सबके बस का नहीं होता है, बात लिख के रख लो। आज ठान लियो तो करके दिखा दो, नहीं तो कभी नहीं लाइफ में चांस आएगा, ठीक है ना। चलो ये हो गया। फिर 6 से 7, 6 से 6 बजे आपको थोड़ा सा बाहर निकल लेना है, आधा घंटा टहल लो, कुछ खेल कूद लो, जो भी करना है, लेकिन ज्यादा देर नहीं। चलो मैं मान लेता हूं कि थोड़ा सा मैं आपको टाइम बढ़ाता हूं 6 से 7, 6 से 7 आप बाहर अपना खेल कूद लिए, मार्केट से कुछ सामान लाना ला लिए, जो भी साग सब्जी लाना आप कर लिए, थोड़ा आप बाहर घूम लिए, फ्रेश हो लिए, कुछ खा पी लिए थोड़ा बहुत। अब उसके बाद से 7 बजे, 7 से 8 आपका physics का, मैथ का ऑलरेडी मैं एक रिवीजन क्लास स्टार्ट करता हूं। जो मैथ आप यहां पढ़े हो या मैथ में मेरे साथ रिवीजन कर सकते हो, मैथ के लाइव क्लास में जुड़ करके आपका मैथ का रिवीजन स्टार्ट हो जाएगा, ये मैथ का रिवीजन हो जाएगा, है ना। आप मैथ का रिवीजन कर लिए। फिर 8 से 9, लगभग 9 बजे तक मैं, मतलब 8:15 से लेकर के या 8:10 या 8:15 से लेकर के 9:10 या 9:15 तक मैं अपना physics का लाइव क्लास चलाता हूं। तो इसमें मान लो chemistry पढ़ लिया, बायोलॉजी पढ़ लिया, और आपका रिवीजन क्लास यहां हो जाएगा physics का, है ना। 8 से 9 मान लो physics का रिवीजन क्लास हो गया, ठीक है। physics का 9:15 तक चलता है, मान लो 9:10 तक लगभग मैं खत्म कर दूंगा, कोशिश करूंगा। ये physics का लाइव क्लास आप ज्वाइन कर लो, वहां आप अच्छे से अपना physics रिवाइज कर लोगे, ठीक है। physics का मान लो थर्ड पेपर है, कोई chemistry एक जगह पढ़ लो, एक जगह बायोलॉजी पढ़ लो। इसके बाद से क्या करना है, 9:10 9:15 पे आप खाली हो जाओगे। आप यदि आपका डिनर का टाइम हो गया है तो 9:15 के बाद अपना डिनर कर लो, 10 बजे तक डिनर करके रेडी हो जाओ। फिर 10 बजे से पढ़ करके 10 से 11 तक आपको SST पढ़ना है। यदि आपको लग रहा है कि नहीं भैया मैं 10 बजे डिनर करूंगा, तो आप 9:15 से लेकर के जो भी आपका 9:15 से 10 टाइम हो गया, 10:15 तक आपका टाइम होगा, उस समय आपको SST पढ़ लेना है। CBSE board वाले बच्चे, ISSC वालों के लिए टाइम है, उसका ही बताऊंगा मैं, ठीक है ना। तो ये हो गया, आप SST पढ़ लिए। 10 बजे के बाद आप क्या कर लो, अपना खाना पानी खा लिया है, जो भी आपका कोई एक टाइम है, है ना। इसके बीच में आप 10 10:30 बजे अपना खाना वाना खा लो, 11 बजे आपको सो जाना है। ये आपका स्लीपिंग टाइम है, ये आपका सोने का टाइम है, इतना बजे आप सो लो।
फिर 5 बजे उठो, फिर वही काम स्टार्ट कर दो। यदि आपको लग रहा है कि नहीं यार 11 बजे नींद नहीं आ रही है, मैं थोड़ी देर और पढ़ सकता हूं, तो एक काम करो, 11 से 12 अपना मैथ का 1 घंटा यहां पढ़ लो, 1 घंटा पढ़ लो या मैथ का, स्टार्ट कर दो एक नया चैप्टर फिर से, ठीक है, और वहां मैथ का अपना रिवीजन करना स्टार्ट कर दो। साथ में स्कूल में तो जाओगे ना, स्कूल में तो रहोगे ना, इतना टाइम कहां चला गया स्कूल का टाइम, ये स्कूल का टाइम, वहां भी तो physics chemistry और मैथ रिवीजन होगा। जब भी कोई खाली पीरियड मिले, जब भी कोई टाइम मिले, आप उसमें मैथमेटिक्स का रिवीजन करते रहना। जो यहां पढ़ के गए 2 घंटा उसमें कंप्लीट नहीं हो पाता है, तो पहले एनसीईआरटी पढ़ो, फिर आरएस अग्रवाल पढ़ो, और इस तरह से जो भी सब्जेक्ट हो आपके मैथ के स्कूल में बैठ के रिवीजन करते रहना खाली पीरियड में। यदि आप नहीं करोगे अच्छा नहीं हो पाएगा, बात फिक्स है। तो आपने रिवीजन कर लेनी है। फिर इसके बाद से आप 11 से 12 अपना मैथ पढ़ लो 1 घंटा। सुबह 5:30 बजे उठ सकते हो, 5:30 बजे 6 बजे रेडी हो गए, 6 से 7 अपना मैथ का दूसरा पार्ट यानी स्टार्ट कर दो, दूसरा our start कर दो। इस तरह से अपना टाइम मैनेज कर सकते हो। पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका हमने बताया कि आपको पढ़ने से पहले क्या करना है, 10 मिनट आपको छींटा मार लेना है। छींटा मारने के बाद से क्या करना है, अपना जब भी बैठना है पढ़ने के लिए पानी एक गिलास पीना, तभी बैठना है, पहला तरीका। क्योंकि बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन लगातार चलता रहता है, क्योंकि किडनी जो है वो प्यूरिफाई करती रहती है जब पानी को, तो उसमें ब्लड का सर्कुलेशन पूरी बॉडी में होता रहता है। इसलिए आप हमेशा पढ़ने से पहले 1 घंटा एक गिलास पानी पी करके बैठे, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज कि आप जगह चेंज करके पढ़ा करो। जैसे मान लो यहां पर आपने मैथ पढ़ा, बदल दो जगह, यहां साइंस पढ़ा करो, यहां साइंस का बायोलॉजी या physics अलग अलग जगह चेंज कर लिया करो। इस डायरेक्शन में डायरेक्शन बदल लिया करो, या तो कमरा बदल लिया करो, जगह बदल लिया करो, जैसे करते हो। कभी एक जगह पर लगातार 2 से अधिक सब्जेक्ट नहीं पढ़ने चाहिए। मान लो यहाँ पे physics chemistry पढ़ लिए तो इधर बायोलॉजी एसएसटी पढ़ लो, इधर मैथ पढ़ लो, डायरेक्शन बदल लो, और कमरा तुम्हारा एक ही है और लग रहा है कि नहीं हम दूसरे जगह नहीं पढ़ पाएंगे, तो ऐसे कर लिया करो। अगर ये टाइम तुम लोग नहीं फॉलो करते हो तो मैं बता दे रहा हूं कभी लाइफ में सक्सेस नहीं मिलेगी, क्योंकि 10th में जिसको सक्सेस मिलती है वही आगे जाकर के, क्योंकि मैं पता है कि 10th का रिजल्ट हमें बढ़िया स्कूल दिलवाएगा, और जब बढ़िया स्कूल मिलेगी तभी आगे बढ़िया पढ़ाई भी हो पाती है, नहीं तो आगे अच्छी पढ़ाई नहीं हो पाएगी। इसलिए बच्चे मेहनत करो, 2 महीनों में एक अच्छा काम करना है, काम अच्छा ये करना है कि बोर्ड में एक अच्छा रिजल्ट लाना है, ठीक है ना। तो ये करो। बाकी जो बच्चे नॉन स्कूलिंग, जो स्कूल नहीं जाना चाहते हैं, उनके लिए भी एक बहुत अच्छा time table मेरे पास है, मैं वो भी बना के दूंगा। जो बच्चे नॉन स्कूलिंग है, स्कूल नहीं जा रहे हैं, वो नीचे वीडियो में इस कमेंट कर देंगे, हम उनके लिए भी एक time table बना करके अपलोड कर देंगे, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए बस इतना ही, मिला जाएगा शाम के समय 7 से 8 वाली क्लास में, ठीक है।